सुहेल देश्वाभिमान पार्टी के राश्ची अध्यक्ष महेंदर राजभर ने प्रेस कॉन्फरेंस में कहा कि जो वीडियो वाइरल हो रहा है वह पूरी तरह गलत है आजकल तकनीक का यूग है कहीं से काट कर कहीं जोर दिया गया है कहीं का भी वीडियो बना कर वाइरल किया जा सकता है अरुर जी और नेता ओम प्रकाश राजभर जी का यह काम है वह लगभग एक साल पहले का यह वीडियो है यह सच्चाई नहीं है इसमें कोई दम नहीं है महेंदर राजभर ने कहा जान बूझ कर बदनाम करने के लिए यह साजिस्ट रची जा रही है हमारे अखले श्यादफ से कोई मुलाकात नहीं हुई है हमको अपने पार्टी का जंडा बैनर लेने के लिए जाना था हम अपने काम से गय थे हमारी किसी से भी कोई बातचीत नही चादर और कर कभी भी कहीं जाया जा सकता है देखे वज़ा यही ए ओंप्रकाश राजबर के पैर तले जमीन खिसक चुकी है इसमें कोई संशे नहीं है दो राय नहीं है उनके और उनके बेटे वह जाते हैं बीजेपी में वह जाते हैं इतशाक के यहां वहां जाते हैं सीयम प्रधार मंत्री और बेहन जी का नाम लेते हैं राहुल जी का नाम लेते हैं उन्होंने आगे कहा वहां खिलेश जी का भी नाम लेते हैं तो हम उनको कुछ भी नहीं कह सकते हैं वहां अपनी पार्टी संगठन कैसे चलाएंगे कैसे करेंगे अपने पार्टी केमालुइख हैं वह भी हम भी अपने पार्टी के लिए सवतंत्र हैं हम किसी से भी मिल सकते हैं कहीं भी जा सकते हैं उन्होंने 2,102 मिकवी एक्टा दल से गटवंधन किया था 2022, turning 32, 7 पने दल के सभी नेताओं को भी दोखा दे दिया। कारकरताओं को धोखा दिया है। انके वीदियो वार्यल करने से महेंद्र राजभर के छवी धूमिल करना आसान नहीं है।